Sports Live देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सचिन। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड की IPL से होने वाली कमाई में साल 2022 से 2023 के बीच 116 प्रतिशत का इजाफा हुआ। BCCI की सालाना रिपोर्ट में जानकारी दे दी गई है। बोर्ड ने साल 2022 के IPL सीजन से दो करोड़ रुपए का मुनाफा कमाया था, जो साल 2023 के IPL संस्करण में 5120 करोड़ रुपए दर्ज किया गया। इस बढ़े हुए मुनाफे की सबसे बड़ी वजह नया मीडिया राइट साइकिल है, जिसे बोर्ड ने 2023 से 2027 के बीच सीजन के लिए अड़तालीस करोड़ रुपए में बेचा। इस तरह साल 2022 के IPL सीजन से BCCI की मीडिया राइट्स कमाई 3,780 करोड़ रुपए थी, जबकि सीजन 2023 में ये 131 प्रतिशत बढ़कर 8,744 करोड़ रुपए हो गई। इस दौरान बोर्ड की कमाई फ्रेंचाइजी फीस और स्पॉन्सरशिप राशि से भी बढ़ी है। फ्रेंचाइजी फीस से बोर्ड की कमाई एक करोड़ रुपए से 22 प्रतिशत बढ़कर 2,117 करोड़ रुपए व स्पॉन्सरशिप में 828 करोड़ से बढ़कर आठ करोड़ रुपए हो गई है। इसमें दो प्रतिशत की मामूली वृद्धि भी दर्ज की गई। वहीं साल 2023 के IPL सीजन में बोर्ड ने सभी फ्रेंचाइजीज के बीच 4,670 करोड़ रुपए बांटे हैं। ये उससे पिछले सीजन में टीमों को मिली कुल राशि के दोगुने से भी अधिक था, जब बोर्ड ने 2,205 करोड़ रुपए बांट दिए थे। वहीं दो सीजन पुरानी विमेंस प्रीमियर लीग टी भी बोर्ड की आय के स्रोत के रूप में अब तैयार हो गई है। BCCI ने इस लीग पर दो सौ उनसठ करोड़ रुपए खर्च किए हैं, जबकि यहां से मीडिया राइट्स, फ्रेंचाइजी फीस और साथ ही में स्पॉन्सरशिप राइट से उसकी कमाई 636 करोड़ रुपए की रही है, यानी कि बोर्ड को 377 करोड़ रुपए का सीधा मुनाफा हो गया है। इनमें अकेले मीडिया राइट से ही कमाई एक सौ पच्चीस दशमलव तिरपन करोड़ रुपए रही है। वहीं फाइनेंशियल ईयर 2023 में BCCI का बैंक बैलेंस भी साढ़े पांच हजार करोड़ रुपए से ज्यादा बढ़ गया है। ताजा वार्षिक रिपोर्ट के मुताबिक वित्तीय वर्ष साल 2023 के अंत तक बोर्ड के सभी बचत खातों में कुल सोलह हजार चार सौ तिरानवे दशमलव दो करोड़ रुपए जमा थे, जबकि उससे पिछले साल यह राशि दस हजार नौ सौ इक्यानवे दशमलव दो करोड़ रुपए थी। साल 2023 के वित्तीय वर्ष में IPL और अन्य स्रोतों से बोर्ड का कुल मुनाफा 3,727 करोड़ रुपए रहा। ये पिछले वित्त वर्ष से 38 प्रतिशत ज्यादा था। इस दौरान बोर्ड का रेवेन्यू 50 प्रतिशत बढ़कर छह हजार पाँच सौ अट्ठावन करोड़ और खर्च 70 प्रतिशत बढ़कर दो हजार आठ सौ इकतीस करोड़ रुपए हो गया। फिलहाल इस अपडेट में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और कमेंट्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा।